मुझे लगता है ये दोस्त, ये जो आपकी गैदरिंग्स होती है, वो आपकी काफ़ी सारी एनर्जी टेक मतलब ले लेती है। कभी आपको अच्छा ज़्यादा सुनाई नहीं देगा। हमेशा लोग आपके नेगेटिव चीज़ को या फिर कुछ चीज़ को नेगेटिव बना के ही आपको सुनाएंगे, because you are putting lot of efforts, lot of energy, lot of positive vibes in you, lot of hard work you are doing every day. तो आपके एक नेगेटिव थॉट या ओपिनियन आपकी पूरी हार्ड वर्क को ख़त्म कर सकती है एक सेकंड में।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लिए लाया हूँ Inner Wellness Tribe का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच मौजूद है अमेजिंग पर्सनालिटी, एक्टर हैं, सिंगर हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, फिटनेस एंथुसियास्ट हैं और काफ़ी सारी वेब सीरीज़ और मूवीज़ में आपने इन्हें देखा होगा। So please welcome amika shail.
Thank you so much, thank you so much.
So Amika, how this journey started? मैं जनरली ये पहला सवाल हमेशा पूछता हूँ लोगों से कि क्या चीज़ ने आपको किस उम्र में कैसे आपको पता लगा कि ये मेरा पैशन है और मुझे इस डायरेक्शन में जाना है?
So being a Bengali girl, बचपन से ही मेरा सिंगिंग का कल्चर रहा है घर पे। तो हम उस पर करियर बनाएं या ना बनाएं, हमारे घर पे सिंगिंग होता ही है, प्रैक्टिस, रियाज, ये सब रेगुलर हमारा जॉब होता है। एंड उसके बाद मम्मी ने एक दिन सारे गामा पा के ऑडिशंस के क्लिप्स जाते हुए देखे टीवी पे, एंड uh, uh, उन वो लेके गए मुझे वहाँ पे कोलकाता वाले ऑडिशन में। Lakhs of kids were there, Sa Re Ga Ma Pa little champ, little champ, yes, lakhs of kids were there.
little champ जो आता था। हाँ हाँ।
तो I was like कि इतने सारे बच्चों में जगह बना के मुंबई जाना, फिर वहाँ पे कंपटीशन करना, how it gonna be like, it's it's like next to impossible.
हम्म।
But uh, मैंने पहले पहला ही ऑडिशन में क्रैक कर लिया था, and it was like very surprising for me as well कि ये टू थाउजेंड ट्वेल्व
तो कौन से साल की बात है ये? 2012 में आप गए।
नहीं, I think two thousand nine nine टाइम्स था लिटिल चैम्प एकदम पहला सीज़न जो था।
अच्छा, हाँ हाँ, ओके,
एंड वो मेरे लिए काफ़ी सरप्राइजिंग रहा था कि पहले ही ऑडिशन में मैंने क्रैक कर लिया, एंड उतने लैक्स ऑफ बच्चों में दस जन बॉम्बे के लिए सिलेक्ट हुए थे, तो I was one of them, कोलकाता से।
Kolkata से।
तो बहुत इसको हम लक बोल सकते हैं, बिकॉज मतलब you know talent and luck दोनों का कॉम्बिनेशन ही होता है।
टैलेंट, लक, आपका हार्डवर्क जो रहा होगा, जो प्रैक्टिस आपकी मिली होगी, यस।
बिल्कुल, शिद्दत जो सिंगिंग के प्रति, बस वहीं से मेरी कोलकाता मुंबई जर्नी की शुरुआत हुई।
फिर आगे का सफ़र वहाँ पे फिर कैसा रहा?
फिर आगे का सफ़र बॉम्बे में आने के बाद फिर था फिर लाइक पचास साठ फ्रॉम अलग अलग स्टेट्स वहाँ पे competition and I I think I got the position of tenth so top ten India के टॉप टेन में मैं थी। Then I got eliminated from the show
अच्छा, शो तक, मेन शो तक आप परफॉर्म कर रहे थे।
main हाँ मेन मेन शो में जो अलग अलग स्टेट्स से गिने चुने बच्चे आए थे उसमें से टॉप टेन तक पहुंची थी मैं।
अरे वाह, वाह,
तो टॉप इंडिया में जो टेन बच्चे हैं उनमें से मैं एक थी।
अरे वाह,
बट उसके बाद ठीक है एलिमिनेट हो गई बट इट्स ओके मतलब that was my first try and I got succeed at least I was in India's top ten kids and I I I my mother got so much inspiration from that show <laughs> कि वाह ये कर सकती है कुछ।
yeah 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 that's very good.
फिर मैंने ट्राई किया वॉइस ऑफ इंडिया छोटे उस्ताद, तो ऐसे रियलिटी शोज करती रहती थी।
तो उसमें भी पूरा शो तक पहुंच गए आप?
उसमें भी मैं टॉप फाइव तक पहुंची थी।
अरे वाह यार।
तो ऐसे ही मतलब
तो फिर उस समय जो इतनी कम उम्र में एक अटेंशन मिलती है आपको, ठीक है, सो आप तो छोटे ही रहे होंगे उस समय पे, तो क्या उस अटेंशन को कैसे लिया, how you use to feel about it, उसने कैसे आपको आगे बढ़ने में मोटिवेट किया या फिर क्या हुआ?
हाँ एग्जैक्टली बिल्कुल। बहुत ही एक्साइटिंग था बिकॉज हाँ मैं जहाँ से बिलोंग करती हूँ that's a very small place. Howrah के पास एक उत्तरपड़ा करके जगह है। It's not proper Kolkata Kolkata थोड़ा सा अंदर की तरफ है। वहाँ से एक बच्ची पूरे इंडिया में टॉप टेन में आके टेलीविज़न में दिख रही है, ये मेरे एरिया के लिए बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग था। मतलब हमारी बच्ची टीवी पे दिख रही है, एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए बहुत ज़्यादा बड़ी बात होती है।
True true.
एंड स्कूल में भी टीचर्स काफ़ी इंस्पायर्ड हो गए उस टाइम पे, so they allowed me for the exams also because मैं स्कूल में तो जा नहीं पाती थी, मुंबई में रियलिटी शोज़ के लिए रहना पड़ता था। बट फिर भी they allowed me for the exam because that was a proud thing for them as well. तो टीचर्स काफ़ी सपोर्टिव थे। फिर धीरे धीरे पापा देख रहे थे कि ओके मेरी बच्ची टीवी पे दिख रही है। पापा तो बिल्कुल इसके खिलाफ थे सिंगिंग विंगिंग के, जैसे होते हैं कि इंजीनियर इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, ये करना है, जॉब करना है।
अच्छा,
तो वहाँ से ये बिल्कुल अलग ही जॉनर हो गया सिंगिंग।
क्योंकि फादर थोड़े प्रोटेक्टिव रहते हैं ना कि अनसर्टेनिटी एक ज़्यादा इस फील्ड में रहती है, राइट?
प्रोटेक्टिव होते हैं। एग्जैक्टली. मतलब उनको नॉर्मल मिडिल क्लास में जो होता है सिक्योर जॉब चाहिए, सैलरी चाहिए मंथली, तो तो सिंगिंग में कैसे पैसे आएंगे?
ट्रू ट्रू।
सो ये तो नेक्स्ट लेवल था। बट जब देखे उन्होंने कि टीवी पे दिख रही है, आजू बाजू के लोग प्रेस कर रहे हैं, तो वहाँ से काफ़ी इंस्पायरिंग था वो चीज़। एंड मेरे लिए भी, मेरी फैमिली के लिए भी, स्कूल के लिए भी, तो काफ़ी मज़ा आ रहा था उस टाइम तो।
फिर बाद में जब आप मुंबई शिफ्ट हुए एंड uh, जो जब आप मुंबई आए थे अकेले लगभग दस साल पहले आप बता रहे थे कि आए तो तब सिंगिंग में ही स्ट्रगल करने के लिए आए थे या acting का भी uh, आपने शुरू करना था उस टाइम?
बिल्कुल भी नहीं, acting तो मैंने बचपन से कभी ट्राई नहीं किया है, किया था I mean no dancing, no acting, full singing में कंसंट्रेट, सिंगिंग में ही कुछ करना है, प्लेबैक सिंगर ही बनना है और कुछ देखना भी नहीं है, करना भी नहीं है। तो आ, ये बहुत मज़ेदार journey थी जब सिंगिंग से acting में आई। It was never planned, I am not trained in in acting workshops और समथिंग लाइक दैट. सिंगिंग में ट्राई करते करते अचानक से मेरे पास एक दिन कॉल आता है कि uh, उनको एक सिंगर एक्टर चाहिए, तो उनको एक ऑडिशन लेना था मेरा कि आप एक बार आ जाओ, ऑडिशन दे दो, देखते हैं कुछ अगर, आई थिंक वो चैनल वी का शो था। तो I went there but I was not prepared, I was like मोटी
<laughs>
and I was not like proper groomed, बाल वाल एकदम बिखरे हुए, not that polished you know जैसे एक्टर्स होते हैं।
हाँ, हाँ।
तो वो तो देख के घबरा गया मुझे वहाँ पे कि ये कैसे आ गई झल्ली बन के <laughs> ऐसे बन बना के चली गई थी।
<laughs>
तो ऑडिशन तो ले लिया बट आई डोंट थिंक उसने भेजा भी होगा चैनल को। तो वहाँ से मुझे लगा कि आई थिंक बॉम्बे में है तो कुछ और भी एक्सप्लोर कर लेते हैं।
ओके।
तो वहाँ से थोड़ी सी इंस्पायर्ड हुई कि let's groom myself and let's try something else, कुछ अलग ट्राई कर लेते हैं।
ये कितने समय जो स्ट्रगल और ये चला था, लगभग कितने समय चला था?
सिंगिंग में मैंने सात साल पूरा दिया, सेवन इयर्स प्रॉपर मैंने सिंगिंग में दिया। ला- बहुत लाइव शोज़ किए, रिकॉर्डिंग्स किए, अपना खुद का यूट्यूब चैनल खोला, वहाँ पे काफ़ी सारे हिट कवर सॉन्ग्स भी हैं, ओरिजिनल सॉन्ग्स भी हैं। सो उस पर बहुत ज़्यादा।
आपको कुछ इंडिया टॉप कवर फॉलोवर्स ऐसा कुछ भी मिला था ना?
हाँ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली कवर सॉन्ग्स में मेरे टॉप कवर सॉन्ग्स में मेरे कवर सॉन्ग्स आते हैं।
वो what exact? Okay, top ten covers में, ओके।
तो हाँ, मेरा जो यूट्यूब चैनल है वहाँ से।
वाह, क्या है यूट्यूब चैनल का नेम अगर आप लोगों को बता सकें?
तो ऐसा you yes yes Amika the hundred, this is the YouTube user name, Amika Shail से भी मिल जाएगा।
Amika the hundred. Okay, Amika Shail से मिल जाएगा। okay, तो अभी भी आप सॉन्ग्स और सब अपलोड करते हैं वहाँ पे सिंगिंग?
Yes yes yes. अभी देखिए यूट्यूब जो एक प्लेटफॉर्म है उस पर आपको हंड्रेड परसेंट फोकस करना पड़ता है। You need the whole day for that because you need to think about the content as well.
yes,
आपको वो शूट करना पड़ता है और सिंगिंग में अगर हम करते हैं तो वो रिकॉर्डिंग करना पड़ता है उसको।
और वो बहुत कंसिस्टेंसी चाहिए उसमें।
हाँ, बहुत कंसिस्टेंसी चाहिए। तो when I open the channel and जब मैं उस पर काम कर रही थी तो I was fully focused on that. Editing हो गया, रिकॉर्डिंग हो गया, शूट करना हो गया, तो everything I had to do only. तो it's not possible with the acting thing also कि मैं acting भी करूँ, यूट्यूब चैनल भी चलाऊँ। It's not possible both the things.
तो जब आप मुंबई जब आ गए थे तो पहला ब्रेक acting में आपको कितने साल लगे थे पहला ब्रेक मिलने में?
I think after one year I got my first break in acting.
ये जो पीरियड था जब आप ऑडिशंस दे रहे थे और कई बार ऐसा होता होगा कि rejection मिलता है और जो failure rejection उस स्ट्रगलिंग पीरियड में, क्योंकि मुंबई जाना जाता है इन चीज़ों के लिए, ठीक है, लोग कहते हैं मुंबई सपनों की नगरी है, तो मुंबई सपने बनाने की भी नगरी है और सपने टूटने की भी नगरी है।
Yes, of course. <laughs> टूटना ज़्यादा होता है यहाँ पे, बनते कम है।
हाँ, बनते कम है, टूटते ज़्यादा है, राइट।
एग्जैक्टली,
सो वो जो टूटते हैं क्योंकि वो जो स्ट्रगल होता है, चकाचौंध सबको पसंद आती है, सक्सेस सबको पसंद आती है, मगर वहाँ तक पहुँचने के लिए जो बैक एंड में आपका स्ट्रगल रहता है वो सबको दिखता नहीं है।
दिखता नहीं।
तो ऐसे लोग जो अभी शायद उस स्थिति में हैं, तो उनके इस स्ट्रगलिंग फेज़ में आप क्या करते थे और क्या लेसन आप उन्हें दे सकते हो?
मुंबई में मैंने जितना एक्सपीरियंस किया है, failure बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। मतलब अगर आप हंड्रेड परसेंट दोगे तो नाइन्टी परसेंट ही फेलियर्स है, रिजेक्शंस है, टेन परसेंट जाके आपको सक्सेस मिलता है। You need lot of patience, वही आपका मेन मंत्रा है, patience, patience and patience.
मतलब गिव अप नहीं करें।
Give up नहीं करना है जब तक आपके पास पैसा है सर्वाइव करने के लिए। Just keep quiet and be patient. That's the only mantra I have learned in these years.
कभी अगर डिमोटिवेटेड फील करते थे या कभी डाउट आता था जब आपको रिजेक्शंस मिलते हैं तो did you feel that self doubt?
Demotivate, मैं चार दिन पहले ही रो रही थी।
<laughs>
Demotivate is the part of our journey. जो फील्ड में मैं अभी हूँ, singing हो, acting हो, this is not a regular job.
Right right
You have to sit at home for years, for months, for maybe uh, two years, three years, but you have to have lot of patience. तब जाके आपको कुछ अच्छी सक्सेस मिलती है। तो मम्मी हमेशा बोलती है, मैं जब रोती हूँ कि तुमने ऐसा एक फील्ड चूज़ किया है जो जॉब नहीं है, तो you have to be prepared all the time कि घर पे बैठना है, हमेशा काम नहीं रहेगा। तो मम्मी ये बात हमेशा मुझे बोलती है and she always supported me. काम नहीं है, हमेशा नहीं रहेगा, you have to sit at home, रोना धोना नहीं चलेगा, तुम रोओगी कोई दूसरा तुम्हारा काम लेके चले जाएगा। So always be motivated and keep your mind always fresh to take new opportunities.
right. तो यानी एक तो आपका सपोर्ट सिस्टम आपकी मदर से बहुत आता है, और क्या आप करती हैं अपने आप को एनकरेज रखने के लिए?
बिल्कुल।
How do you talk to yourself, या और कुछ आप करती हैं ताकि आप अपने मोटिवेशन, अपनी स्पिरिट को अपलिफ्टेड रख सकें?
मैं meditation करती हूँ उसके लिए। अ, रोज़ सुबह उठ के मेरा जो पहला काम होता है meditation होता है।
I think that is the only thing which is helping me the most to keep myself calm down, to keep my spirit calm down, and uh, बहुत lot of patience uh, रखने के लिए this is I think very important meditation and pranayama.
Right.
So this two things are my personal uh, gurus.
So do you have a habit of reading as well? Do you read something or?
I am not a great reader, but yes, I do read. I do read like मेरी मम्मी ने दिया है भागवत गीता, तो I do read sometimes.
अच्छा। सो आप लोगों का जो एनवायरनमेंट है, it's highly very competitive environment, right? So how do you deal with that competition? And in fact competition भी है और कई बार बहुत सारी टॉक्सिसिटी भी uh, रहती है आसपास, राइट?
बिल्कुल।
सो वो जो टॉक्सिसिटी कई बार आपके एनवायरनमेंट में आती है या कुछ नेगेटिविटी या कुछ गॉसिप, इस तरीके की चीज़ें चलती हैं, तो उन सबको डील करने के लिए क्या कुछ फॉलो करते हो आप? What mechanisms you follow?
I have zero friends in Mumbai, and I think that is the only thing. I'm not disturbed by any other personalities in my life. I'm fully focused on work. I'm fully focused on myself. I'm fully focused to grow myself, how to grow myself, uh, fitness, and कोई भी other opinions मेरे कान में नहीं आते because I have zero friends. So I think that is the very basic and uh, very powerful thing in anyone's life.
Why you don't have friends? Like,
Because I don't like to uh, listen to anyone's opinion or who is not my parents, who is not my close, who don't want my uh, progress.
so do you think कि ज़्यादातर जो फ्रेंडशिप होती है वो फेक होती है, इसलिए आप ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करती हैं अपने आप को?
Yes, I, I like to save my energy as well. मुझे लगता है ये दोस्त, ये जो अ, आपकी गैदरिंग्स होती है, वो आपकी काफ़ी सारी एनर्जी टेक मतलब ले लेती है।
ड्रेन होती है एनर्जी, यस।
हम काफ़ी एनर्जी ड्रेन भी होती है, काफ़ी सारी ओपिनियंस आपको सुनाई देता है जो आपके अंदर नेगेटिव वाइब्स क्रिएट करता है, जो मेरे फील्ड के लिए तो बिल्कुल भी सही नहीं है। अलग-अलग अ, तरीके के ओपिनियंस आते हैं कि ये ये अच्छा, कभी आपको अच्छा ज़्यादा सुनाई नहीं देगा। हमेशा लोग आपके नेगेटिव चीज़ को या फिर कुछ चीज़ को नेगेटिव बना के ही आपको सुनाएंगे। तो गैदरिंग्स के जो ओपिनियंस होती है वो अ, वो आप डिज़र्व नहीं करते, because you are putting lot of efforts, lot of energy, lot of positive vibes in you, lot of hard work you are doing every day. तो आपके एक नेगेटिव थॉट या ओपिनियन आपकी पूरी हार्ड वर्क को ख़त्म कर सकती है एक सेकंड में, वो मुझे नहीं चाहिए। So that's why I keep myself away from any kind of gatherings which is not required, which is not necessary or compulsory.
So I all always focus on myself and grooming myself.
Then do you feel lonely because in Mumbai right now you're not living with your parents, right?
I am I am living with my mom, मतलब मॉम आती जाती रहती है।
आती जाती रहती हैं, yes.
Exactly.
So does it make you feel lonely sometime?
पहले पहले बहुत लोनली फील होता था तो, लेकिन मैंने खुद के साथ जीना सीख लिया। मतलब whenever I feel alone I go to some cafe, I I feel I just enjoy my own vibes. I order some food, I order my own coffee and I drink that. I, I, I just feel the music of the cafe or restaurant. I just love my own vibes. Even if I am r- roaming around, or after this interview also, I'll just go to the Lokhandwala and I'll just roam around, I'll shop, I'll just, you know, have something food. I just love my own vibes.
In industry, आपकी इंडस्ट्री में तो like networking, connection building, it's a very important part of the process. Apart from your talent and skill, you should be good at all those things.
Yes.
So do you think कि अब ये दो थोड़ा काउंटर करते हैं कि आप अकेले रहना पसंद कर रहे हो और वो जो कनेक्शंस बिल्ड करने हैं, फिर वो उससे लगता है कि कई अपॉर्चुनिटीज़ मिस होती हैं?
ये जो आपने बात छेड़ी है, ये एक बहुत बड़ा मिथ है एक्चुअली कि कॉन्टैक्ट्स एंड गैदरिंग्स में आपको जाना पड़ेगा।
अच्छा।
मैं इतने साल से मुंबई में हूँ and I am not that social kind of person के एवरी पार्टी में जाके हॉपिंग करती हूँ रोज़ एंड रेगुलर नाइट क्लब या फिर पार्टीज़ में अटेंड करती हूँ, फिर भी I am doing good work. बहुत लड़कियाँ ऐसी है जो पार्टीज़ में जाके भी कुछ काम नहीं करती है, रात को पार्टी करती है, सुबह सोती है, फिर रात को पार्टी करती है, सुबह सोती है। They are not working on themselves. So contacts बनाना आजकल के ज़माने में you don't have to go to the parties. There is Google, there is internet, there is Instagram, there is social media. You can use those. Life is very easy with internet these days. I think that is the only, uh, power you have right now. You don't have to go to the parties and unnecessary gatherings.
So overall अगर जो अभी का एनवायरनमेंट आपकी इंडस्ट्री में देखें तो how safe it is for women? Because many times from outside we keep listening, there are so many things, casting couch, this that. So कितना वो फेक है, परसेप्शन है, कितनी वो रियलिटी है, and how safe it is?
Safe तो बिल्कुल भी नहीं है। 99% लोग यहाँ पे फेक हैं, कास्टिंग काउच है। एंड, uh, आई थिंक यहाँ पे वो लोग ही टिक पाते हैं जो मेंटली बहुत शार्प होते हैं एंड, uh, चुन पाते हैं, फिल्टर कर पाते हैं लोगों को, लोगों को रीड कर पाते हैं। I think I think those artist can stay in this industry and work for long time, because आपके पास ऐसे ऐसे लोग आते रहते हैं इस जर्नी में, मेरे पास भी आते हैं काफ़ी लोग।
हाँ, ये इम्पोर्टेंट है मेरे ख्याल से।
जितने बड़ी होती जाऊंगी और भी बहुत सारे ऐसे अनवांटेड लोग आते रहेंगे लाइफ में, अनवांटेड, uh, चीज़ें ऑफर करते हैं।
राइट, राइट।
कास्टिंग काउच तो है ही, that's very basic common thing in this industry. So you have to filter very much.
फिल्टर करके आपको चुन के हीरा निकालना है उसमें से, फिर आपको उस हीरा के साथ काम करना है। That is the only.
Right, तो यानी कि वो अच्छे लोग भी मौजूद हैं, but you have to be very strong and patient as well, because many times people have opportunity pressures, right, that they are not getting work, and uh, in those uh, vulnerable weak moments many times people can exploit you, right?
Yes, yes, yes. Of course, and लड़कियाँ तो बहुत ज़्यादा यूज़ हो जाती है, इवन लड़के भी आजकल सेफ नहीं है। सो <laughs> लड़की लड़के बहुत आजकल सेफ नहीं है। <laughs> If you see model industry, लड़के लड़कियों से ज़्यादा अनसेफ है।
<laughs> Yes.
सो you can say कि लड़कियाँ ओनली है, लड़के भी इसके शिकार है।
Right.
और ठीक है, सब कुछ चल रहा है, अपने फ्लो में चलता रहता है। अब जो रियलिटी है एक्सेप्ट तो करना पड़ेगा, but it's up to you कि आप उसको कैसे हैंडल कर रहे हो और उसको हैंडल करके आप काम कैसे निकाल रहे हो, दैट्स दैट मैटर्स.
कई बार आप अलग-अलग कैरेक्टर्स जीते हैं, राइट, तो एक आपका मार्केट परसेप्शन बन जाता है कि मार्केट आपको उस तरीके से एक इमेज बन जाती है हर एक आर्टिस्ट की एक पॉइंट के बाद में कि ये ये रोमांस में है, ये एक्शन में है, ये नेगेटिव रोल में है। सो वो जो इमेजेस बनने लगती हैं तो अपने ऑथेंटिक सेल्फ को फिर आप कैसे बरकरार रखते हैं अपनी रियल लाइफ के अंदर, या फिर उस इमेज को प्रोटेक्ट करके चलना पड़ता है? जैसे कल मैं रघु से भी बात कर रहा था तो उनकी एक इमेज थी कि भाई एक स्ट्रिक्ट स्ट्रॉन्ग इमेज है, तो कई बार जो उनकी सॉफ्टर साइड्स हैं उनको बाहर आने से रोकना पड़ता है बिकॉज आपकी वो इमेज है, और इनफैक्ट आप करें तो भी कई बार जनता शायद उसे उसे पसंद नहीं करती या फिर जनता उसे एज ए कॉन्फ्लिक्ट देखती है।
पसंद नहीं करता।
वो आई थिंक अरुण गोयल का एक इंटरव्यू था जिन्होंने जब श्री राम वो बने थे तो he was sharing an experience कि वो किसी थिएटर में या शूट में कहीं बैक स्टेज पे शायद नॉनवेज खा रहे थे या सिगरेट पी रहे थे, तो किसी ने देख लिया तो कहा कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो।
हाँ, एग्जैक्टली, हाँ। <laughs> इवन पैर वैर भी छूते हैं लोग आज भी, पैर छूते हैं, यस।
<laughs> यस, आज भी आज भी पैर छूते हैं। तो उस उस वो इतना स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर बन गया कि उसके लिए वो कहते हैं कि मैं और कुछ ज़्यादा ट्राई भी नहीं कर पाया, जितना भी कोशिश करी वो इमेज तोड़ ही नहीं पाया। तो how do you see that, what is your perspective on that?
देखिए ये जो है आ, लोग लोग तो वैसे ही आपको एक्सेप्ट करेंगे जैसे आप जैसे लोग देखते हैं। एंड क्योंकि लोग आज भी अगर मैं मतलब अपने होम टाउन में जाती हूँ तो लोग मेरे कैरेक्टर के हिसाब से मुझे पहचानते हैं, तुम वो क्यों कर रही थी, तुम वो क्यों कर रही थी, मतलब कैरेक्टर जो कर रहा था।
Right, हाँ हाँ हाँ।
सो, उनको उतना समझ नहीं है कि मैं वहाँ पे acting कर रही थी। So they take it very you know personally. तो उसको तो आप चेंज नहीं कर सकते, but you can be yourself. Like why to listen to someone's opinion? I am I am that kind of person who never listen to anyone, parents के अलावा।
राइट।
मतलब इसके लिए मेरे साथ मेरी फैमिली का रिश्ता कुछ खास है नहीं। <laughs>
Right, right, right.
So that's the only reason.
So do you think कि सोशल मीडिया होने से एक एक्टर को अपने नाम की पहचान भी बहुत अच्छे से मिलती है, क्योंकि आप एक टीवी पे या ओटीटी पे आप अपना कैरेक्टर्स और अपनी स्किल्स दिखा पाते हैं, लेकिन वहीं सोशल मीडिया पे आप रियल क्या है वो भी आप एक्सप्रेस कर पाते हैं, बिकॉज आप रियल जो है वो आप दिखाते हैं वहाँ पे। कई बार आप ट्रैवल करते हैं, खाना खा रहे हैं, अपनी रियल इमेजेस भेजते हैं। सो डू यू थिंक कि वो एक पॉजिटिव चीज़ है खुद को एक्सप्रेस करने के लिए?
कभी कभी it's good, but uh, not all the time.
Okay.
Like if you are waking up and you're putting a story, if you are drinking coffee, मतलब every moment is not required on social media. Uh, मैं uh, मतलब मैं जो फॉलो करती हूँ, मैं जो दिखाना चाहती हूँ ऑडियंस को, मैं वही दिखाती हूँ, not unnecessarily everything I am putting on social media.
Yeah but does that help you to express yourself, like कि आप क्या हो? क्योंकि कई बार लोग सिर्फ आपके कैरेक्टर को जानते हैं, जो कैरेक्टर आपने जिए, आप खुद क्या है वो पहुंचाने के लिए तो जनता को पता चलता नहीं है। तो सोशल मीडिया से वो मदद मिलती है कि आप आप क्या है वो आप एक्सप्रेस कर पाते हैं वहाँ।
मैं क्या हूँ वो मुझे लोगों को समझाना मैं उतना इम्पोर्टेंट नहीं समझती।
अच्छा, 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 okay, okay,
<laughs> So that's why I never try to prove myself कि मैं क्या हूँ।
okay,
So whatever I want I put it on social media, whatever I want my audience to see that I put on social media, not to prove myself कि मैं क्या हूँ।
okay. सो आप फिटनेस में भी बहुत ज़्यादा हैं, so let's talk about fitness. Fitness की जर्नी कब चालू हुई? आप uh, कुछ ब्रांड्स की ब्रांड एम्बेसडर भी हैं, फिटनेस ब्रांड्स जो हैं। सो ये जर्नी कब चालू हुई जब you became serious about fitness?
So ये जर्नी चालू हुई जब मैं एक्टिंग में आई। I was very chubby that time, I was not maintained at all. तो मुझे लगा नहीं अब तो जिम ज्वाइन करना ही चाहिए, नहीं तो लाइव शो में भी कोई नहीं बुलाएगा अब तो, क्योंकि कोई कॉस्ट्यूम फिट नहीं हो रहा है मुझे।
<laughs>
<laughs> So that time I joined gym and I started with, uh, like normal training, fat loss training, and uh, उसके बाद मैंने धीरे धीरे वेट ट्रेनिंग शुरू किया, डम्बल्स जो वेट्स लेके ट्रेनिंग हो।
Okay,
तो मैंने देखा बॉडी अच्छी खासी रिस्पॉन्स कर रही है, body like I have a broad shoulder, so my body is looking good.
okay.
Like weight training से थोड़े बहुत बाइसेप दिख गए या फिर <laughs> थोड़े बहुत ट्राइसेप दिख गए, तो and people are praising as well कि you are looking good, you are looking fit.
<laughs>
तो काफ़ी इंस्पायर हो गई मैं, मैंने उसको सीरियसली ले लिया एकदम। धीरे धीरे मैंने फिटनेस के वीडियोस बनाने शुरू किए, फिर जिम्स के साथ कोलैब करना शुरू किया, and they were also like asking me कि हमारे जिम में आओ एंड डू सम शूट्स। तो मैं ऐसे ऐसे करके I got spread in like fitness enthusiast. तो ऐसे करके मुझे ई एस एन की तरफ से एक ऑफर आया कि we need an ambassador for our brand, and I got sign for that brand.
Oh, lovely.
So right now I am the ambassador of ESN brand.
I take lectures on neuro-linguistic programming and I talk a lot about body-mind connection, right?
Yes, yes.
So what is your take on that? That when you are fit in your body, it start reflecting in your mind, in your thought process, in your confidence as well. So how your fitness journey is impacting you on mental and emotional level?
Very much. When I started my fitness journey, I got really confident, much more confident than previous. कि मैं फिट दिखती हूँ जब कोई when I enter a room, everyone looks at me, I'm I'm in shape, I feel confident. काफ़ी फ़र्क पड़ता है उससे, काफ़ी ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस मिलती है, लोगों की प्रेज मिलती है। You look good, you look, you feel confident, and that's the only thing you want.
Does it help in handling the stress and does it calm your mind as well?
Yes, of course. I think gym हम लोग मतलब मेरे जाने का या फिर बहुत सारे ऐसे फिटनेस के में जो लोग हैं, काफ़ी सारे मैंने इंटरव्यूज़ में भी देखा है कि मेन जो रीज़न है वो स्ट्रेस काफ़ी कम होता है हम जब जिम करते हैं और जब वेट्स उठाते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन हमारे बॉडी में बढ़ती है, उसके वजह से जो भी दिन भर के स्ट्रेस होते हैं, जो भी नेगेटिव एनर्जीज होती है, वो काफ़ी रिलीज़ हो जाती है जिम करने से। तो I think that is the main reason we do gym every day. We get fresh कि हमारी बॉडी इतनी एक्टिव हो गई, सारे नेगेटिव एनर्जीज निकल गई and blood circulation is good, बीमारी कम आती है, डॉक्टर के पास कम जानी पड़ती है, मेडिसिन्स के पीछे पैसे खर्चे नहीं होते।
Right. <laughs> Right, right, right.
<laughs> So that is very very you know give a good impact in your body.
So true. I think uh, everybody should follow this because healthy body है तो ही फिर healthy mind है,
तो ही फिर हेल्दी माइंड है, healthy life.
healthy life है. Beautiful. So आप सक्सेस को कैसे डिफाइन करते हो अभी? क्योंकि कई बार आप जब शुरू किए होंगे तो अलग होगा आपके लिए सक्सेस का meaning. Right now what is the meaning of success for you?
Success is limitless. पहली बात तो ये है कि सक्सेस की कोई लिमिट नहीं होती है। पहले मैं सोच के आई थी मुंबई कि मुझे सिंगर बनना है, प्लेबैक तो कर लिया, फिर अब क्या, फिर और अच्छे मूवी में गाना है। So there is no limit, it's limitless. फिर मैं जब acting में आई, काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स कर लिए, फिर अब क्या, और बड़े प्रोजेक्ट्स करने हैं। So I am looking for more bigger projects what I have done till now. फिर वो जब करूँगी मुझे लगेगा और कुछ करना है, मुझे हॉलीवुड में जाना है, नेक्स्ट कुछ अचीव मतलब अचीव करना है। तो ऐसे सक्सेस लिमिटलेस हो जाती है। कोई भी नहीं बोल सकता I am the most successful in the world.
Right, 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 right.
There is always a better person than him और हर। तो success is limitless.
Sometime does it make you feel pressured by your own vision? Do you feel pressure sometime?
मैं ऐसी शहर में हूँ जहाँ प्रेशर से घिरा घिरा हुआ है, आजू बाजू शूट पे जहाँ पे जाती हूँ, ऑडिशंस में जहाँ पे जाती हूँ, ऑलवेज प्रेशर इज़ एवरीवेयर।
हाँ। <laughs>
पहले पहले काफ़ी दिक्कत होती थी, माइंड में प्रेशर आता था, आ, रोती रहती थी, कुछ हो नहीं रहा है, कुछ हो नहीं रहा है। फिर धीरे धीरे जितना एक्सपीरियंस्ड होती गई, जितनी उम्र बढ़ती गई, उतना रियलाइज़ किया कि life is too short to take so much pressure. It's just a journey.
Right.
मतलब जो होना होगा, मेहनत करते रहो, होता जाएगा। इतना प्रेशर लेके क्या प्रेशर कुकर बनना है?
<laughs>
मतलब मैं अपनी लाइफ नहीं जी रही हूँ, मैं घूम नहीं रही हूँ, मैं इंजॉय नहीं कर रही हूँ लाइफ को। I am always on focusing के आ, कौन सा प्रोजेक्ट क्रैक करना है, क्या करना है, and I am lot of pressure in mind. Mind एकदम बॉगलिंग हो रही है, काफ़ी हेल्थ इश्यूज भी होता है उससे। धीरे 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 मैंने अपने माइंड को शांत करना शुरू किया कि it's too short to take this much pressure. कितने साल की लाइफ होगी, कल क्या होगा नोबडी नोज, तो क्या करेंगे इतना प्रेशर लेके? Let it be, let's go with the flow, do your hard work, God will give you whatever you deserve on time.
Wow,
Time आएगा, चीज़ें मिलती रहेगी। That's the only thing I believe.
बहुत ही ब्यूटीफुली आपने एक्सप्लेन किया। I think many people will get inspired by this.
Yes, because this is all about my experience, whatever I have experienced in these years.
So कई बार uh, आप देखें तो रिसेंटली स्पेशली कोरोना के बाद तो um, काफ़ी हम केसेस देखते हैं कि इतने सारे एक्टर्स थे जिन्होंने सुसाइड अटेम्प्ट किया, कईयों ने किया भी। तो जब इस प्रकार का मेंटल केओस आप देखते हैं और कई लोग एंजाइटी का शिकार होते हैं, डिप्रेशन का शिकार होते हैं, तो क्या आपके इकोसिस्टम में कोई सपोर्ट सिस्टम्स होते हैं? अगर आप जैसे acting करते हैं या वहाँ पे क्या कोई सपोर्ट स्टाफ होता है जो आप लोगों की mental health के लिए टेक केयर करे?
बिल्कुल भी नहीं। हमारा जो फील्ड है वहाँ पे I don't know why India में अभी mental health को लेकर उतना अवेयरनेस नहीं है जितना होना चाहिए।
स्टिग्मा बहुत है, स्टिग्मा है, लोग बात नहीं करना चाहते,
एग्जैक्टली एग्जैक्टली एनजाइटी बहुत है, जिम है, योगा है, सब कुछ है, लेकिन mental health is much more important. वो सबको चाहिए, लेकिन उसके ऊपर कोई अवेयरनेस नहीं है उतना। वो सबसे ज़्यादा वही इम्पोर्टेंट है कि आपका mental health कैसा है। So that should be the perfect in the whole body. But उस पर कोई बात करने के लिए रेडी नहीं है। सब सोचते हैं कि वो डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा and this thing that thing.
कोई मेंटल समझेगा, कोई वीक समझेगा, लोग शेयर भी नहीं करते।
Exactly meditation करना कोई चाहता नहीं है, किसी के पास उतना पेशेंस नहीं है।
Right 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 right. So do you think कि एक ऐसा सपोर्ट स्टाफ और सब चीज़ें होनी चाहिए? Because yesterday when I was talking to Raghu, तो he was telling that Maybe I think in Netflix they were doing some show, so they had the support staff, and in the reality shows so much uh, competition is there. और स्पेशली आप लोग जब लिटिल चैम्प्स और ऐसे बीइंग अ चाइल्ड आप वहाँ पे जाते हैं, तो अगर कोई हार जाए, कोई बाहर निकल जाए, तो I think there should be proper awareness, maybe team of counsellors, team of psychiatrist who is there to you know provide them proper counseling to deal with the regular pressures that they go through. I think that would improve the situation, that will improve the toxicity जिससे वो फेस करना पड़ता है, और I think उससे ये एंजाइटी, डिप्रेशन या जो सुसाइड के केसेस होते हैं उनको काफ़ी रिड्यूस किया जा सकता है।
बिल्कुल, it it should be in, अगर हम लोग एक टीम क्रिएट कर रहे हैं जहाँ पे डायरेक्टर है, प्रोड्यूसर है, एक्टर्स हैं, क्रू मेंबर्स हैं, तो वहाँ पे काउंसलर क्यों नहीं? एक मेंबर ऐड होने से सबकी mental health अच्छी हो सकती है। Everyone will get a good mind set, peace, कुछ भी नेगेटिव एनर्जीज नहीं अटैक करेगी। Everyone will be in peace, peace of mind.
और इनफैक्ट ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी आप लोग होंगे, क्योंकि कई बार आप सपोज डिप्रेस्ड हैं लेकिन आपको ऐसा सीन करना है जहाँ पे आपको हंसना है, राइट?
बिल्कुल
तो अब आप बीइंग एन एक्टर, आप प्रोफेशनल हैं, आप वो करते हैं, करना ही पड़ता है, लेकिन अगर वहीं आपको अगर राइट काउंसलिंग मिले तो वो भी और बेहतर हो सकता है मेरे ख्याल से, वो एक्सप्रेशन भी और ज़्यादा बेहतर हो सकता है।
करना ही पड़ेगा। बिल्कुल बिल्कुल, जो जैसा मैंने बोला कि उसके ऊपर कोई उतना खास अवेयरनेस नहीं है इंडिया में जितना कि होना चाहिए। इससे काफ़ी हेल्पफुल होगी हर टीम के लिए, कोई भी रियलिटी शो हो, कोई भी शूट हो, कुछ भी हो, लेकिन एक कंसल्टेंट या फिर कोई तो रहना चाहिए जो आपको मेंटली हेल्प करेगा।
So before we move to the rapid fire, any three lessons that you want to give जो आपने अभी तक की अपनी journey से सीखे और जो भी लोग सफल होना चाहते हैं, तीन ऐसे इंपॉर्टेंट लेसन जो आप उन्हें देना चाहेंगे?
पहली बात तो मैंने जो बोला था, patience, that is the most powerful mantra for any field, चाहे वो जॉब हो, चाहे वो आ, कोई भी कला की फील्ड हो, म्यूज़िक हो गया, acting हो गया, स्पेशली इस फील्ड में तो चाहिए ही चाहिए।
<laughs>
Patience, trust on time and do hell lot of hard work.
Well, yes, no substitute for that,
That's the only three things, no substitute. Luck तो है ही definitely, but success is a combination of luck and hard work.
right? Yes, दोनों चीज़ें, और luck you cannot control, so hard work is what you can control, right?
You can control.
So you should focus on that.
Without hard work, luck will not work as well.
Yes, yes. Lovely. So beautiful insights, Amika, आपने share किए. I'm sure that people will get lots of inspiration. And now we will go to the rapid fire.
Yeah, sure.
So now we are going to start rapid fire with Amika.
Okay.
Acting या singing, creatively आपको ज़्यादा challenge कौन करता है?
Acting.
Meditation ने आपकी लाइफ और वर्क अप्रोच को कैसे ट्रांसफॉर्म किया?
बहुत ज़्यादा। I am like more mature than what I was.
आपकी फिटनेस जर्नी का कोई proud milestone,
I got the brand ESN.
वो कौन सा सॉन्ग है जो आपकी लाइफ फिलोसफी के साथ रेजोनेट करता है?
ये मेरे अधूरे प्यास प्यास तू आ गई मन को रास रास। <laughs> ये वाला
क्या बात है, beautiful voice. Non growth oriented activity से दूर रहने का आपका क्या स्ट्रेटजी है?
बस नहीं करना है।
ऐसा कोई मोमेंट जब आपका मेंटल स्ट्रेंथ टेस्ट हुआ हो?
जो मैंने एक साल ऑडिशंस दिए acting के लिए, जिसका अगला पिछला मुझे कुछ नहीं पता था, लेकिन मैं ऑडिशंस दे रही हूँ, जिसमें ना मेरी कोई होमवर्क है, ना कोई वर्कशॉप है, ना कोई लेसन्स है। I think that was the most toughest moment in my whole life कि मुझे इसी में कुछ क्रैक करना है।
आपकी डेली सक्सेस के लिए कोई नॉन नेगोशिएबल हैबिट क्या है?
Never think any negative things.
अगर आप परफेक्टली किसी एक पर्सन के थॉट्स समझ सकते हैं तो वो कौन होगा और क्यों?
Mom, because she is connected from like from childhood and very much attached, we are very much attached with each other.
Mental wellbeing के लिए आपका सबसे इफेक्टिव सेल्फ केयर प्रैक्टिस क्या है?
Meditation.
इन्फ्लुएंसर होने के एक पॉजिटिव और एक चैलेंजिंग एस्पेक्ट क्या है?
पॉजिटिव ये है कि आपको काफ़ी लोग जानते हैं, you can collab with lot of brands, lot of different kind of people. And challenge ये है कि you have to keep keep making content every day.
Consistency is needed, otherwise algorithms are going to.
<laughs> Consistency, you have to, you have to. <laughs>
जब आपका वाइब ऑफ फील हो, थोड़ा डाउन फील हो, तो आप उसे रिचार्ज कैसे करते हैं?
I just go to some shop, I buy some things for me, I go to some cafe.
<laughs>
Sometimes I think about कि मुझे थिएटर भी जाके मूवी देखनी चाहिए।
कोई ड्रीम रोल जो आपको लगता है आर्टिस्टिक बाउंड्रीज आपकी पुश करेगा?
I would like love to play कोई भी एक्शन वाला कैरेक्टर जिसमें मैं अपनी फिटनेस दिखा सकूँ और जिसमें मैं अपनी काबिलियत को दिखा सकूँ।
एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में मेंटल रेजिलियंस मेंटेन करने के लिए अपकमिंग आर्टिस्ट को आप क्या एडवाइस देंगे?
ये एडवाइस दूंगी कि अपना दिमाग, कान और आंखें हमेशा खुली रखो। 99% लोग यहाँ पे फेक हैं। ये तीन चीज़ें अगर खुली नहीं रखोगे बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट होने वाले हो। सो बी ऑलवेज अवेयर कि कौन आपको क्या अप्रोच कर रहा है।
टैलेंट और कनेक्शन क्या ज़्यादा काम आता है इस इंडस्ट्री में?
दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉन्टैक्ट्स ऑफ कोर्स, जितने अच्छे कॉन्टैक्ट्स उतना अच्छा काम, बट अगर कॉन्टैक्ट्स अच्छे हुए टैलेंट नहीं है तो फिर क्या फ़ायदा, तो भी काम नहीं बनेगा।
तो भी काम नहीं बनेगा। <laughs>
फिर एक प्रोजेक्ट तो निकल जाएगा लेकिन दूसरा नहीं मिलेगा।
नेपोटिज्म पे आपका क्या विचार है?
अगर मैं कोई स्टार किड होती तो डेफिनेटली मेरे पापा या मम्मी मुझे ही लॉन्च करते। So this is very basic.
हाँ, सीधी सी बात है,
Nepotism को लेकर इतना हंगामा होता है, but why? It's very basic. अगर कोई स्टार किड है, वो they are getting launched by their parents, what's wrong in that?
Right. और आई बिलीव कि आपके फादर अगर अच्छे लेवल पे हैं, उससे आपको मौका मिलता है, लेकिन वो सिर्फ मौका ही मिल सकता है।
Exactly.
आगे तो आप तभी बढ़ोगे जब आपके अंदर पोटेंशियल होगा, टैलेंट होगा, वरना कई स्टार किड्स हुए हैं जिन्हें मौका मिला बट आगे कुछ नहीं कर पाए, वो सब कुछ होने के बावजूद भी।
कुछ नहीं कर पाए।
सो अल्टीमेटली तो ऑडियंस ही जज करती है, अल्टीमेटली आपका टैलेंट ही जज करता है। बस वो एक फर्स्ट अपॉर्चुनिटी इजीली मिल जाती है, और वो आप अगर ऐसे घर में पैदा हुए हैं तो वो आपको मिलती है, तो it's your luck.
It's your luck, या it's it's your luck. जो लोग क्रिटिसाइज करते हैं, you you don't deserve that, you you are not from that background, so that's your unfortune, that's your unfortune.
Right, right, right. Yes. <laughs>
Keep like keep it basic.
Right. So any last lesson that you want to give?
जैसा मैंने पहले भी बोला, life is too short to take hell lot of stress, to be a pressure cooker.
<laughs>
So take stress less, enjoy your life, घूमो फिरो। फिनेंशियल स्ट्रगल नहीं है अगर लाइफ में, I think you are the luckiest person. That's the only thing I think. I think that's the main struggle, financial struggle.
Right. If that is sorted, everything else you will.
That is, if that is sorted, if you are like living your life, if you have food on your table every day, you are a lucky, you are lucky. बहुत लोगों को ये भी नहीं मिलता है।
So now before we wrap up, uh, at last we would love if you can share your any favorite song जो आपको सबसे ज़्यादा uplift करता है।
यही डूबे दिन मेरे, यही होते हैं सवेरे, यही मरना और जीना, यही मंदिर और मदीना, तेरी गलियां गलियां तेरी गलियां मुझको भावे, गलियां तेरी गलियां, तेरी गलियां गलियां तेरी गलियां यूं ही तड़पावे, गलियां तेरी गलियां।
Wow, what a beautiful voice. I think singing भी आपको तो करना ही चाहिए कंटिन्यू।
<laughs> नहीं, I am doing, I am doing, but destiny कुछ और ही लिख रही है, तो मैं उसी को बस सपोर्ट कर रही हूँ।
<laughs>